नमस्कार दोस्तों आईए आज हम सभी जानते हैं सफेद बालों में कुदरती रंग कैसे भरना है जिन उबटनों की बात हम आपको बता रहे हैं यह आपके बालों को एक केमिकल डाई या कलर की तरह काला तो नहीं करेंगे लेकिन बालों को कुदरती रंग देंगे और जिन का तेल अद्रक का तेल और पचासे मल जैतून का तेल चाहिए होगा अब इन तीनों को लेकर के मिक्स कर लेना है और हल्का सा गर्म कर लेना है कडाही में 10 ग्राम सरसों तेल 20 ग्राम करीपत्ता 20 ग्राम सुखा आवला और 20 पत्तियां महंदी की इन्हें तब तक पकाएं जब तक सुरज की शीशी में भरकर रख लें एयर टाइट धकन लगा कर चार दिन इसे सीधे सुरज की केणों के सामने रख दें चार दिन बाद यह और शद ही अपना सारा गून तेल में मिला देती है अब इस तेल को छान लें और अपने सिर पर एवं बालों पर हपते में तीन बा मालिश करें उंगलियों की सहायता से अब महंदी का पेष्ट महंदी का पेष्ट बना कर सिर पर दो या धाई घंटे लगाने से बालों में बहुत अच्छे रंगत आती है और बाल मुलायम एवं घने होते हैं महंदी के बाद सिर को धोकर 100 ग्राम पीसा हुआ आउला इस पेष्ट को हफ्ते में एक दिन जरूर लगाएं लगाने से पहले बालों को हर्बल शेंपू से धोएं और बालों को सुखा डालें बालों को दें रेडिश और ब्राउन रंग अपने बालों को कलर करने के लिए हम आपको जो बता रहे हैं इन घटकों को मिक्स कीजिए और अपलाई कीजिए मेहंदी की पत्तियां 50 ग्राम एलुवेरा पल्प 20 ग्राम हरित की 50 ग्राम आउला पाउडर 20 ग्राम सब का चून बना लें और पेष्ट बना लें इसमें आधा निम्बू का रस मिलाएं और बालों में लगाएं लेकिन पेष्ट लगाने से पहले 10 एम आउम ब्राउन हो जाएंगे ओलिव ओल है बेहतर 20 एमेल गर्म ओलिव ओल से बालों एम सीर की तवचा की मसाज करें मसाज हमेशा उंगलियों के पूरों से एम हलके हलके करनी चाहिए 10 मिनट मसाज करें और 5-6 घंटे बाद अगले दिन शीका काई पाउडर आउना पाउड रीठा पाउडर एक एक चम्मच सब को मिला करके गर्म पानी में मिक्स कर लिजिए पानी से सीर को साफ कीजिए या हर्बल शेंपू का काम करता है इससे बाल लंबे घंए काले होंगे एवं जड़ने बंद हो जाएंगे कुछ लोगों को शीका काई सूट नहीं करती तो वह इसको हटा सकते हैं इसमें से इसके अलावा तुरंत नेचूरल बर्गेंडी कलर पाने के लिए मेहंदी की पत्तियां 100 ग्राम चुकंदर एक छोटा सा एलुवेरा पल्प 100 मेल और मुलतानी मिट्टी का चून दो चम्मच चुकंदर मेहंदी के पत्तों और एलुवेरा को प और गंडी कलर आ जाएगा और आप देखेंगे कि आपके बाल सुनहरे लगने लगेंगे तो यह थी आज के हमारी जानकारी आप सभी के लिए बालों को हिल्दी और नेचूरल कलर बनाए रखने के लिए और जढ़ने से रोकने के लिए और शधियां थी हैं अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और महत्व पूर जानकारियों को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद